नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बॉलीवुड के एक ऐसे गीत के बारे में बात करने वाले हैं जिस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दी और उसी गीत को ही बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने भी अपनी आवाज़ दी। यूँ तो दोस्तों मोहम्मद अजीज साहब और एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने एक साथ डुएट गीत भी गाया है, लेकिन आज हम लोग एक ऐसे गीत के बारे में बात करने वाले हैं जिस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने हिंदी में गाया था तो उसी गीत को ही एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने तेलुगु में अपनी आवाज़ दी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं आखिर वो कौन सी फिल्म है। तो चलिए पहले बात करते हैं हम लोग तेलुगु फिल्म की, क्योंकि दोस्तों पहले ये तेलुगु फिल्म में रिलीज हुई, फिर उसके बाद उसे हिंदी में डब किया गया। तो दोस्तों आप लोगों को उन्नीस सौ बयानवे की तेलुगु फिल्म donga police याद ही होगा और ये फिल्म मोहन बाबू और ममता कुलकर्णी की पिक्चराइज है। और इस फिल्म में एक गीत थी, गीत के बोल हैं देवडनो दंडम पेड़ाता और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में एस पी बालासुब्रमण्यम और के एस चित्रा जी ने अपनी आवाज़ दी। और ये नब्बे के दशक में ये गीत काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। लेकिन दोस्तों जब donga police तेलुगु फिल्म को हिंदी में डब किया गया और नाम दिया गया raja aur rangili, और ये फिल्म उन्नीस सौ छियानवे में रिलीज हुई और उसी गीत को ही जब raja aur rangili फिल्म में दर्शाया गया तो उस गीत को मोहम्मद अजीज साहब और चेतना जी ने अपनी आवाज़ दी और गीत के बोल रखा गया देवता को प्रणाम करना। और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज साहब और चेतना जी ने अपनी आवाज़ दी और इस फिल्म का संगीत बप्पी लहरी साहब ने दिया और लिरिक्स मोहम्मद कादरी साहब ने दिया। और दोस्तों जो तेलुगु में भी बनाया गया उसमें भी संगीत बप्पी लहरी साहब ने ही दिया और हिंदी में भी जो बनाया गया उसमें भी बप्पी लहरी साहब ने ही संगीत दिया। तो आइए दोस्तों पहले हम लोग ये गीत जो है वो मोहम्मद अजीज साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में सुनते हैं।
देवता को प्रणाम करना, दोस्तों को सलाम करना।
तो आइए दोस्तों अब यही गीत एस पी बालासुब्रमण्यम जी के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में सुनते हैं।
దేవుడన్నో దండం పెడతా ఓ డ్రైవరన్నో సలాం కొడతా.
तो यही गीत है दोस्तों जिसे मोहम्मद अजीज साहब ने हिंदी में अपनी आवाज़ दी और एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने तेलुगु में अपनी आवाज़ दी और दोनों के ही आवाज़ को लोगों ने काफ़ी पसंद किया और आज भी ये गीत बहुत ही ज़्यादा सुना जाता है। लेकिन दोस्तों ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने हिंदी में अपनी आवाज़ दी तो तेलुगु में एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने अपनी आवाज़ दी।
यूं तो दोस्तों और ऐसे बहुत सारे गीत हैं जिनको मोहम्मद अजीज साहब ने हिंदी में अपनी आवाज़ दी, तो उसी गीत को ही एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने अलग भाषाओं में अपनी आवाज़ दी। यूं तो बात करें मोहम्मद अजीज साहब और एस पी बालासुब्रमण्यम जी की, तो इनकी जोड़ी ने एक साथ डुएट गीत भी गाया है। आप लोगों को उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म परमात्मा तो याद ही होगा। और गीत के बोल हैं भगवान का ये मंदिर है, और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज साहब और एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने अपनी आवाज़ दी। और इस फिल्म का संगीत भी बप्पी लहरी साहब ने ही दिया है और लिरिक्स इंदिवर साहब ने दिया था। और ये गीत भी नब्बे के दशक में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। तो दोस्तों आप लोगों को मोहम्मद अजीज साहब और एस पी बालासुब्रमण्यम जी की ये गीत जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को ये जानकारी था कि नहीं था कि इस गीत को मोहम्मद अजीज़ साहब ने हिंदी में अपनी आवाज़ दी, तो इसी गीत को ही तेलुगु में एस पी बालासुब्रमण्यम जी ने अपनी आवाज़ दी, इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे पूरा उम्मीद है ये जानकारी जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।